यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएँगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी।
हेलो बच्चों, आइए इस वीडियो में हम सीखते हैं वर्गमूल ज्ञात करना भाग विधि से। या हम भाग विधि से वर्गमूल कैसे ज्ञात करते हैं सीखेंगे। तो ये बहुत सरल है और इस सबसे अच्छी खास बात है, बिल्कुल इसमें सटीक उत्तर आता है और समय भी बहुत कम लगता है। तो वर्गमूल भाग विधि से ज्ञात करना, तो इसको हम उदाहरण से समझते हैं। सबसे पहला उदाहरण हम ले लेते हैं सत्रह चौंसठ, सत्रह सौ चौंसठ। अब जो भी हमारा नंबर है उसको हम लिख लेंगे सत्रह सौ चौंसठ। फिर इस प्रकार से हम लाइन बना देंगे भाग विधि में। अब एक चीज़ करना है आपको, दाएं तरफ से दो दो की जोड़ी बनाना है, तो दो दो की जोड़ी बना देंगे। ठीक, सत्रह की जोड़ी अलग होगी, चौंसठ की अलग होगी। अब सत्रह के लिए आपको ऐसी संख्या चाहिए जिसका वर्ग सत्रह से के बराबर हो या सत्रह से छोटा हो। तो यदि हम बात करें तो दो का वर्ग कितना होता है, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह और पाँच का वर्ग पच्चीस। तो चार का वर्ग सोलह होता है और सोलह सत्रह से छोटा है, परंतु जैसे ही हम उसके अगले नंबर पे जाते हैं, चार से अगला नंबर कौन सा है, पाँच, और उसका वर्ग है पच्चीस, तो पच्चीस सत्रह से बड़ा हो जाता है। तो जो नंबर बड़ा हुआ तो जस्ट उसके पहले का, बस उसके पहले का नंबर हम लेंगे। पाँच बड़ा हो जा रहा है तो उसके पहले जो है चार, चार छोटा है तो चार हम लेंगे। तो चार यहाँ लिखेंगे, चार यहाँ लिखेंगे, चार और ऊपर भी लिखेंगे चार, तो चार चौक सोलह, इनका गुना कर लो, चार चौक सोलह, तो क्या हो गया सोलह है सत्रह छोटा, यहाँ पे ऋण का चिन्ह और यहाँ पे धन का चिन्ह, बाहर जुड़ता है नीचे घटता है। अब ये जुड़ जाएगा चार और चार कितना हो जाएगा आठ। यहाँ पे एक अंक लिखने के लिए आपको जगह छोड़ना है। ठीक, अब सत्रह में से सोलह गया, क्या बच गया एक। अब केवल पहले जोड़े के लिए हमने अभी पढ़ा, अब दूसरा जोड़ा जो भी बचा है उसको हम नीचे लिख देंगे, तो चौंसठ आ जाएगा नीचे, तो बन गया एक सौ चौंसठ। अब अब हम यहाँ पे वो संख्या लिखेंगे और उसी का भी गुना करेंगे। तो मतलब यदि यहाँ पे आठ है तो यहाँ पे यदि हम पाँच लिखते हैं तो आपको इससे गुना पाँच से ही करना है। यदि आप दो लिखते हैं तो आपको गुना दो से ही करना है। तो क्योंकि वर्गमूल निकालना है तो दिख रहा है हमको यहाँ पे इकाई का अंक कितना है? चार। तो इकाई का अंक चार किसमें आएगा? जब दो और दो का गुना होगा तो इकाई पे क्या आ जाएगा? चार। क्योंकि पाँच और पाँच का गुना होगा तो पचम पच्चीस मतलब इकाई पे क्या बनेगा? पाँच। इस प्रकार से यहाँ पे हम दो लिखेंगे तो दो का ही गुना करेंगे और दो का गुना करने पे दो दूनी चार, आठ दूनी सोलह, एक सौ चौंसठ बन रहा है। मतलब यहाँ पे दो लिखाएगा। मतलब जो लिखोगे उसका उसी से गुना करना पड़ेगा और ये नंबर आपको बराबर मिलेगा। आखिरी नंबर है, उतारने के लिए कुछ नहीं है तो ये पूरा वही का वही मिलेगा। यदि इसके पहले का है तो कम ज़्यादा भी मिल सकता है, क्योंकि आखिरी नंबर में पूरा ज़ीरो हो गई, इसलिए वही नंबर मिलेगा। तो यहाँ पे दो लिखा है तो यहाँ भी दो लिखेंगे और बयासी में दो का गुना एक सौ चौंसठ। तो यहाँ ऋण का चिन्ह आ जाएगा, एक सौ चौंसठ में से चौंसठ गया ज़ीरो। तो देखिए कितना छोटा सा था और सीधा उत्तर आ गया, क्या आ गया? बयालीस। तो हमारा उत्तर है वर्गमूल सत्रह सौ चौंसठ का कितना आ गया? बयालीस। ठीक। अब पूरा पूरा संख्या अंक लिखने के लिए जो तुक्का है कि हम किस प्रकार से एक अंदाज़ा लगा सकते हैं, इसके लिए सबसे सिंपल तरीका है कि यदि किसी संख्या के इकाई में एक है या किसी वर्ग संख्या है तो उसकी इकाई में एक है तो उसका भी एक ही होगा प्रश्न उत्तर में। दोनों जगह दो दो है तो उत्तर जो भी आएगा, दो संख्याओं की इकाई में यदि दो दो है या दो का गुना होगा तो इकाई में क्या बनेगा उसके चार। तीन तीन है तो इकाई में क्या बनेगा संख्या के नौ। की संख्या की इकाई में तीन है और हम तीन से गुना करें तो इकाई क्या बनेगा इकाई में उसका नौ। चार चौक सोलह मतलब इकाई में बनेगा छः। पचम पच्चीस, पाँच इकाई में यदि तो पाँच बन जाएगा। अब छः है इकाई में तो क्या बनेगा छः छत्तीस मतलब छः। सात है तो सात सात उनपचास मतलब नौ और आठ है मतलब आठ चौंसठ इकाई में चार। अब इकाई में यदि नौ है तो क्या बनेगा? नौ नौ इक्यासी एक। तो इस प्रकार इकाई में क्या होगा, ये हम इस प्रकार से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो भी इकाई में दोनों संख्या है उसका जो गुणन है उसका जो इकाई का अंक है वही हमारे उत्तर की इकाई में होगा। या फिर इसको इस प्रकार से कह सकते हैं कि इस, इस ये इस कॉन्सेप्ट पे एक चीज़ और है, किसी भी संख्या के वर्ग में केवल एक ये अंक होंगे एक, चार, पाँच, छः और नौ। कोई भी वर्ग संख्या है तो इसकी इकाई में या तो एक होगा या चार, पाँच, छः या फिर नौ। इसके बीच की संख्या नहीं हो सकती, यदि वो है मतलब वो वर्ग संख्या नहीं है। तो दो कॉन्सेप्ट हम समझ लिए। आइए एक उदाहरण से और हम समझते हैं।
प्रश्न है हमारा ग्यारह ज़ीरो दो पाँच। तो अब इसके गुणनखंड निकालना, ओ, वर्गमूल निकालना है। तो सबसे पहली स्टेप जोड़ी बनाना है और दाएँ तरफ़ से दो दो की जोड़ी बना देंगे। अब ये जो बच गया वो सिंगल ही रहेगा। तो जोड़ी बनने के बाद एक बचा है तो अब सबसे पहला पहाड़ा हम या वर्ग संख्या एक के लिए लेंगे, ठीक। तो ये तीन जोड़ी है तो तीन स्टेप में जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक, तो एक के लिए कौन सी वर्ग संख्या होगी? एक, क्योंकि एक का वर्ग कितना होता है? एक, दो का वर्ग चार, तो दो का वर्ग तो चार बड़ा हो जा रहा है एक से, इसलिए एक लेंगे। तो एक के लिए एक ही आएगा क्योंकि एक का वर्ग एक होगा, तो एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, ठीक। फिर ऊपर बाहर का धन का चिन्ह एक एक कम एक, फिर एक में से यहाँ ऋण का चिन्ह, तो एक में से एक गया ज़ीरो। अब अगला नंबर आगे उतारने में दस, ठीक। अब अगली स्टेप एक और एक बाहर वाला जुड़ जाएँगे दो। अब यहाँ पे जो भी नंबर लिखेंगे उसका उससे ही गुना करना पड़ेगा और वो संख्या लेना है कि इससे बड़ी ना हो जाए। तो हमारे पास क्या है? दो। यदि हम एक लेंगे तो इक्कीस से कम, एक से गुना करेंगे तो इक्कीस से कम इक्कीस और इक्कीस दस से बड़ा है तो कुछ भी नहीं है, मतलब यदि छोटी संख्या लेना है तो क्या ले लेंगे? ज़ीरो। लिखेंगे ज़ीरो तो ज़ीरो से गुना हो जाएगा, तो बीस में ज़ीरो का गुना ज़ीरो, तो मतलब यहाँ पे क्या आएगा? ज़ीरो। तो यहाँ भी ज़ीरो। अब बीस में ज़ीरो का गुना ज़ीरो, यहाँ नीचे भी ज़ीरो लिखाएगा जोड़े में। फिर दस में से ज़ीरो गया दस, बीस में ज़ीरो जोड़ा तो बीस का बीस, यहाँ एक अंक के लिए जगह छोड़ना है। अब इसके बाद क्या बारी है अगले नंबर उतारने की, तो पच्चीस बचा है तो पच्चीस यहाँ नीचे लेके उतार देंगे। अब क्या बना? एक बचा एक हज़ार पच्चीस। अब यहाँ पे क्या नंबर लिखें, क्योंकि आखिरी जोड़ा है तो ये पूरा पूरा वही बनेगा। तो यहाँ पे क्या नंबर लिखें और वह नंबर लिखना है जिसका उससे ही गुना होगा और ये नंबर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ इकाई में पाँच है तो पाँच लिखने पे इकाई में पाँच बनता है, तो पाँच केवल पाँच के लिए बनता है, मतलब यहाँ पे क्या जाएगा पाँच। और आप दो सौ पाँच बन रहा है तो इसको पाँच से गुना ही होगा और पाँच से गुना होगा तो आ जाएगा आपका एक हज़ार पच्चीस। तो लिख देंगे यहाँ पे एक हज़ार पच्चीस, ये घट जाएगा तो ये आ जाएगा आपका ज़ीरो। तो यहाँ पे पाँच लिखा है तो पाँच यहाँ पर भी लिखा आएगा। तो इस प्रकार हमारा वर्गमूल निकल गया कितना हो गया आपका? एक सौ पाँच। तो ये थी भाग विधि, तो आपको समझ में आ गई होगी। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन वीडियो को क्रम से देखें और घर बैठे सीखें। यदि आप इसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाली बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आपको आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप सीखते रहेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके लाइक करें, इस बटन पर क्लिक करके दोस्तों के साथ शेयर करें। आप भी सीखें, सभी सीखें। Thank you for watching.